एटीएस वगरा एटीएस की जो स्पेसिफिक कारवाई हो रही है तो डे टू डे बेसिस पे तो देते ही है लेकिन एक वीकली अपडेट इस वीक से आप लोगों के लिए अम लोग दिया करेंगे सो दाट एक जो पूरे एक सब्तावर में क्या कारवाई हुई है उसका भी एक अपडेट रहेगा निथलेश वो बाट दे दिये सबको जार्खंड सरकार के निर्देश पर और पुलिस महानिदेशक महोदय के निर्देश और मार्गदर्शन में और नेतरुत में जार्खंड में जो संगटित अपरादिक गिरोग कारेरत हैं उनके विरुद विशेश रूप से सक्थ सक्थ कारवाई करने के लिए जार्खंड ATS और CID वो विशेश रूप से इसका टास्क दिया गया है और जार्खंड पुलिस मुख्याले के द्वारा इस पूरे अभियान की मौनिटरिंग हाईस लेवल पे इसकी मौनिटरिंग की जा रही है जैसा कि आप लोग जानते है कि कुछ दिनों पूर्व भी जो अभी तक जो कारवाई हुई है और खास कर संगटित अपरादिक गिरहों के विरुद जो अपेक्षित कारवाई है ताकि इन गिरहों की एक्टिविटीज पर पूर्ण रूप से रोक लगाई जा सके तथा इनके जो भी सदस्य है उन पर कड़ी से कड़ी कानूनी कारवाई हो सके चाहे वो जेल के अंदर बंध हो या चेल के बाहर हो उनके खिलाफ सक्त से सक्त कानूनी कारवाई सुनिश्चित करने का निर्देश प्राप्त है और इसी के आलोक में जार्खंड पुलिस विशेश कर जार्खंड ATS और CID के द्वारा संयुक तुरूप से इस कार्या को किया जा रहा है पुलिस महानिदेशक मौदेके निर्देशा नुसार जारखंड ATS और CID के द्वारा इस कार्य को करने हैं तू जारखंड में कारेरत सभी जो ये संगटीत अपरादिक गिरोह है उनकी पूर्ण रूप से सूची बनाई गई तथा उनके जो समर्थक है उनके जो आश्रेद आता है उनके जो आर्थिक स्रोत है उनको आइडेंटिफाई किया गया और इस विशेश अभियान को 16.7.2023 से प्रारंग किया गया आज जो आपको मैं अपडेट देने जा रहा हूँ वो 16.7.23 से लेके 24.7.23 तक ATS और CID के द्वारा जो संयुक्त रूप से इन गिरोहों के खिलाफ करवाई की गई है उसी का लेखा जोखा है इसमें मुख्य रूप से जो अपरादिक गिरोहों जिनको टार्गेट करके ये कारवाई की जा रही है वो अमन साहू गिरोह है अमन सिंग गिरोह है अमन श्रिवास्तव है प्रिंस खान है कालू लामा गिरोह है लवकुष सर्मा गिरोह है पतरातू का पांडे गिरोह है वि इसमें प्रारंभिक चरंड में जार्खन के कई ऐसे जिले जो मुख्य रूप से संगटित अप्राद की गतिविदियों से ग्रसित रहे हैं जैसे कि राची, धनबाद, रामगड, पलामू, चत्रा, बोकारो और लातेहार में लगभग 109 जगहों पर जो है ATS के टीम के द्वारा छापामारी अभियान चलाया गया, छापामारी की गई है लगभग इसमें 80 लोग जो गिरों के सदस्यों को जो चिन्हित किया गया था, इसमें से लगभग 80 लोगों का सत्यापन किया गया है और 45 लगभग लोगों को जो संदिक्त जिनकी गतिविदी पाई गई है, उनको हिरासत में लेके उनसे पूश्टाज की गई है 36 ऐसे व्यक्ति जिनका क्रिया कलाब संदिक पाई गया है, उनको बाउंडाउन भी किया गया है साथ ही साथ, 10 ऐसे अप्रात कर्मी थे, जो कई वर्षों से या कई कांडों में वांचित थे और फिरार चल रहे थे वैसे सक्रिया प्रात कर्मियों की गिरफतारी, ATS के द्वारा इस पीरेड में, इस साथ दिनों के पीरेड में की गई है जिसमें मुख्य रूप से जो पिछले सप्ता भर जब से ये कारवाई शुरू हुई है, जो घटना क्रम जैसा कि आप लोग जानते है कि 17 तारीक को 17-7-2023 को जब ATS की टीम छापामारी है तो रामगड जिले में पतरातू थाने में छापामारी कर रही थी तो उसी क्रम में ATS के पुलिस उपाद एकशक नीरच कुमार और उनकी टीम के ही सविंस्पेक्टर सोनु कुमार जो है अपराधियों के स्वात मुढभेट के क्रम में घायल हुए थे और उनका इलाज जो है राची में चल रहा है तो उसी 17 तारीक से ही जो है इन गिरोओं को जो चिन्नित करके कारवाई की गई है उसमें जो बढ़का गाउं थाना कांड संख्या 156 बाई 23 है जिसमें कि रित्विक कंपनी के पदादिकारी की हत्या की गई थी और साथ-साथ अरगोडा थाना क्षेत्र में भी जो फाइरिंग हुई थी उसमें जो अमन सहु गिरोओं का जो कुख्यात अपराद कर्मी चंदन साव जो शार्पशूटर था वो वांचित था फिरार था और कई दिनों से पूलिस उसको तलाश रही थी उसी दिन जो है शार्पशूटर जो चंदन सावे उसकी गिरफतारी ATS के टीम के द्वारा और माजी थाना क्षेत्र से की गई हैं साथ-साथ उसके वारिश अंसारी इसको रामगड के पतरातू थाने से गिरफतार किया गया और सोनु कुमार को और माजी थाना क्षेत्र से गिरफतार किया गया ये सारे ही अमन साहू गिरों के सदस्य रहे हैं इनके पास से हथियार गोली इत्यादी भी बरामत की गई है ये जो हथियार बरामत किये गया है ये वही हथियार है जिनका इस्तमाल इन अपरादिक गटनाओं को अंजाम देने के लिए अमन सहू गिरोग के द्वारा किया गया था उन्हीं हतियारों की गिरफतारी जो है बरामद की जो है इनकी निशान दही पर हुई है इसके साथ साथ जो गटना हुई थी जिसमें पुलिस उपाद इक्षक और हमारे सब इंस्पेक्टर जिसमें घायल हुए थे उस कान का जो मुख्य अभ्यूग था बॉबी साओ उर्फ सिधार्थ साओ सिधार्थ कुमार इसको भी 19 तारीक को रामगड और लोहरदगा पुलिस के सहयोग से एटियस के दवारा भंडरा थाना लोहरदगा से गिरफतार किया गया है और इसकी निशान देही पर इसका जो साथी है राजन कुमार उसको पतरातू थाना से गिरफतार किया गया है सिदार्ध कुमार उर्फ बॉबी जो है ये अरगोडा थानाक्षेतर में और रामगड के पतरातू थानाक्षेतर में जो अपरादिक घटनाएं हुई थी उन घटनाओं में ये शामिल था सकरी अपराद कर्मी था और आमन साहू के रोह के लिए कार्य कर रहा था अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले